Hello guys, welcome to mission possible with Azad. Guys, इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको अगर अपना YouTube अकाउंट परमानेंटली डिलीट करना है तो कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें और मैं इस वीडियो में आपको आसान भाषा में बताऊंगा कि कैसे आप अपने YouTube अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। गाइस, इसके लिए आप मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो गाइस, इसमें सबसे पहले आपको ये करना होगा कि आपको जिस YouTube अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करना है Youtube से, उसके साथ आपको ये देखना होगा कि उस अकाउंट के साथ कौन सा जीमेल आईडी अटैच है और उस आईडी का पासवर्ड भी आपको याद होना चाहिए। सो गाइज़, इसके लिए मैं अपने YouTube अकाउंट को ओपन कर लेता हूँ और इसके बाद मैं अपने चैनल पे राइट कॉर्नर पे क्लिक करके अपने चैनल को ओपन कर लूँगा। और फिर गाइज़, यहाँ से आपको अपना चैनल सेलेक्ट कर लेना है कि कौन सा चैनल आपका इसमें है जिसको आपको परमानेंटली डिलीट करना है। गाइज़, मुझे ऊपर वाला चैनल ही परमानेंटली डिलीट करना है Youtube से, तो मैंने ऊपर वाला चैनल सेलेक्ट कर लिया है। और गाइज़, इसमें आपको ये भी देखना है कि इसमें जिस चैनल को आपको डिलीट करना है तो उस YouTube अकाउंट के चैनल के साथ कौन सा जीमेल आईडी अटैच है, आपको वो भी ध्यान में रखना है और उसका पासवर्ड भी याद होना चाहिए। सो गाइज़, अब मैं यहाँ से रिटर्न हो जाता हूँ और फिर मैं चलता हूँ अपने जीमेल आईडी में। सो गाइज़, इसके लिए मैं अपने जीमेल आईडी को ओपन कर लेता हूँ और मैं ये मेरा जीमेल आईडी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। ऐसे आप अपने फ़ोन में जीमेल आईडी को देख के ओपन कर लें। सो गाइज़, इसको मैं जीमेल आईडी को ओपन कर लेता हूँ। जीमेल आईडी ओपन करने के बाद आपको राइट कॉर्नर पे क्लिक करना है गाइज़। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइज़ आपको अपना जीमेल आईडी सिलेक्ट कर लेना है जिस जीमेल आईडी से आपका YouTube अकाउंट बना हुआ है। जैसे कि मेरा गाइज़ ऊपर वाला ईमेल आईडी से YouTube अकाउंट बना है जिसको मुझे परमानेंटली डिलीट करना है। तो इसी तरीके से गाइज़ आपको भी अपना जीमेल आईडी यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद गाइज़ यहाँ पे आपको दिख रहा होगा manage your Google account. Guys, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज़ कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस ओपन हो जाएगा। उसके बाद गाइज़ आपको यहाँ पे दिख रहा होगा डेटा एंड प्राइवेसी, तो डेटा एंड प्राइवेसी पे सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज़ आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करके आ जाना है और यहाँ पर आपको दिखेगा गाइज़ ऐप्स एंड सर्विसेज पे, तो ऐप्स एंड सर्विसेज के आगे एरो दिख रहा है, उस पर सिंपली आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज़ कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाता है। उसके बाद गाइज़ आपको सिंपली नीचे आ जाना है और आपको देखना है आपको यहाँ पे दोस्तों मिल जाएगा, हाँ मतलब जिस अकाउंट को आपको डिलीट करना है, जैसे कि मुझे YouTube अकाउंट को अपने डिलीट करना है गाइस, तो इसके लिए मुझे यहाँ पे दिख रहा होगा, एक दिख रहा है डाउनलोड योर डेटा, तो डेटा को तो मुझे डिलीट नहीं करना है गाइस, मुझे डिलीट करना है डिलीट सर्विस, ठीक है। क्योंकि गाइस मैं आपको एक नॉलेज के तौर पे बता दूं, क्योंकि जो हम सर्विस यूज़ करते हैं वो गूगल के तरफ से सर्विस यूज़ करते हैं, ठीक है। इसमें गूगल के तरफ से कई सारे सर्विस हम अपने फ़ोन में यूज़ करते हैं, इसमें यूट्यूब सर्विस भी इन्वॉल्व होता है गाइस। तो इसमें ये डिलीट सर्विस दिख रहा होगा, सिंपली इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से इंटरफेस इसका ओपन हो जाएगा। सो गाइस इस तरीके से आपके सामने जब इंटरफेस ओपन होगा तो यहाँ पे ऊपर आपको दिख रहा होगा डिलीट अ सर्विस, सिंपली इस पे आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करते समय आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। गाइज यहाँ पे हमें YouTube channel को डिलीट करना है, तो उसके सामने YouTube के सामने आपको दिख रहा होगा डिलीट का सिंबल। गाइज इस पे सिंपली आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको दो चीज़ लिखा हुआ मिल रहा है, जैसे कि पहले लिखा है I want to hide my channel, यानी हमें अपने चैनल को हाइड करना है, तो मुझे हाइड तो करना नहीं है, तो हम दूसरे ऑप्शन पे देखता हूँ I want to permanently delete my content. तो गाइज़ हमें अपने यूट्यूब अकाउंट को परमानेंट डिलीट करना है, इसलिए मैं सेकंड वाले ऑप्शन को चूज़ कर लेता हूँ। चूज़ करने के बाद ये दो ब्लॉक आपको मिल गए हैं जिसको आपको टिक कर लेना है रीड करके, तो मैंने इसको रीड करके टिक कर दिया है। और फिर नीचे आपको दिख रहा होगा delete my content. So guys delete my content पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है और यहाँ पर इसके बाद आपको जीमेल आईडी अपना फिल कर देना है, जिस जीमेल आईडी के साथ आपका यूट्यूब अकाउंट अटैच है। तो मैं यहाँ पे अपना जीमेल आईडी फिल कर दिया हूँ। उसके बाद लिखा है guys delete my delete my content. So guys delete my content पे क्लिक करना है उससे, और मतलब अपने जीमेल आईडी को जैसे ही आप यहाँ पे फिल करेंगे वैसे ही डिलीट माई कंटेंट को ऑप्शन आ जाएगा। फिर उसके बाद डिलीट माई कंटेंट पे क्लिक कर देना है गाइस, और ये देखिए अपडेटिंग हो रहा है। यहाँ पे ये कुछ ही मिनट में अपडेट होके आपका यूट्यूब चैनल रिमूव कर दिया गया है। सो गाइज आप गाइज ऊपर देख सकते हैं remove your YouTube content. So guys यहाँ से रिमूव हो चुका है। गाइज यहाँ से आप देख सकते हैं रिमूव यूट्यूब कंटेंट, यानी कि मेरा यूट्यूब अकाउंट यहाँ से परमानेंट डिलीट हो चुका है। नीचे आप रीड भी कर सकते हैं, your content is in the process of being permanently deleted, usually this take a few minutes. ये कुछ मिनट्स भी ले सकता है, ठीक है, एक दो दिन भी लग सकते हैं, लेकिन कभी-कभी ये मिनटों में भी डिलीट हो जाता है गाइस। तो ये मेरा यूट्यूब अकाउंट डिलीट हो चुका है। चलिए मैं वहाँ पे देख लेता हूँ अपने यूट्यूब अकाउंट को। सो गाइस मैंने अपने यूट्यूब अकाउंट को ओपन कर लिया है और उसके बाद मैं अपनी YouTube अकाउंट को यहाँ से चेक कर लेता हूँ गाइस। सो आप देख सकते हैं यहाँ ये मेरा YouTube अकाउंट था, ठीक है। तो मेरा YouTube अकाउंट गाइस यहाँ से डिलीट हो चुका है, आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी। ये देखिए, जैसा कि अभी ऊपर मेरा YouTube के चैनल का नाम दिख रहा था, लेकिन अब वहाँ पे दिख रहा है गाइस नो चैनल। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा YouTube अकाउंट PERMANENT DELETE हो चुका है, जहाँ पे अब दिख रहा है नो चैनल, यानी कि अब यहाँ नो चैनल है। अब इस पे आप नया चैनल इसी आईडी से दूसरा बना सकते हैं। जैसे मैं इस नो चैनल पे क्लिक करता हूँ, कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाता है। और यहाँ पे फिर से देखिए, यहाँ पे इस जीमेल आईडी से आप नया YouTube अकाउंट बना सकते हैं योर चैनल पे क्लिक करके। यहाँ पे आप क्रिएट अ चैनल देख रहे हैं गाइस, यहाँ से आप अपना नया चैनल क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको नया चैनल क्रिएट करना है गाइस तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं आपको एक नया वीडियो बना दूंगा, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। सो गाइज इस तरीके से आज मैंने इस वीडियो में आपको बताया है कि किस तरीके से आप अपना YouTube अकाउंट परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। और गाइज I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। So guys thanks for watching.